के टोन और कार्बोगजिल कि टोन स्टार्ट करें हम लोग क्या चीज़ आज स्टार्ट करते हैं कि लादे के टोन और कार्बोगजिल कि अगर कि अगर्बोच करें लोग करते हैं ketones and carboxylication ओके, ये निया चेक्टर है इसमें काफी कुछ हमने पढ़ लिया, ज्यादा कुछ बचा नहीं है थोड़ा सा बचा है, वो भी हम इसे complete खल लेते हैं LDH आप जानते हैं, इसमें compulsory CHO group होता है एक तरफ CHO होना क्या है, जरूरी है अगर ये अलकाल गृप से जुड़ा है, तो अलिफैटिक अल्डिहाई, बेंजीन से जुड़ा है, तो अरोमाटिक अल्डिहाई दोनों तरफ कारबन है, तो ketones क्याते हैं अब अगर अलकाल गृप के साथ aromatic group लगा है, तो pure 100% aromatic हो गया इनकी naming कैसे होती हमें पता है, इनमें isomerism कौन सा होता है हम जानते हैं, इनके जनरल में थार अप्टिप्रिशन हमें जानना, अब यहाँ पर by oxidation of aromatic side 6, एक बात याद रखना, किसी molecule में benzene ring से attach जो carbon हो, उस पर यदि hydrogen हो पस्ती तो, ध्यान से सुनना, benzene ring से attach जो oxide drift हो, यदि इस यह कार्बोगजिली केसिर में oxidize जाता है, और oxygen है, S2O बनके बाहर निकल लेंगे, समझ मागया, nitrogen है तो ammonia बनके बाहर निकल लेंगे, chlorine है तो SCL बनके बाहर निकल लेंगे, तो यहाँ पर aromatic compound का side carbon chain होगा, यदि उस पर hydrogen उपस्तित है, तो उसका oxidation हम अराम से कर सकते हैं, जित यहाँ पर कोई R group अच्छा है, और इसका reaction आपने strong oxidizing agent जो आपने पीछे लिखा है, उससे करा दिया, यह R क्यास्तान पर, CS3, methyl, ethyl, propyl, isop, isopropyl, कोई भी alkyl group हो सकता है, इंके लावा इंके साथ कोई बाहरी group हो सकता है, जैसे यहाँ पर CS2 के साथ hydrogen हो सकता है, यहाँ यह first atom के पास hydrogen होना compulsory, एक से जादा है, तो भी काम चलेगा, समद्ध मागया, यहाँ पर CS2, NS2 group लिखाओ, NO2, et cetera, any group in which first atom should have hydrogen, any group having hydrogen at first atom, any group with first atom as CH, इसमें first atom क्या होना चीज़ है, CH, minimum, minimum required, first atom, any group having first atom with hydrogen, any alkyl group having first atom with hydrogen, ठीक है, अच्छा, यहाँ पर tertiary butyl group नहीं ले सकते, क्योंके tertiary butyl group लेंगे, इसके first atom पर hydrogen, अब मैं आपको बताओ, इन सब के mechanism different है, इसका mechanism अलग, इसका mechanism अलग, इसका mechanism, जितने group में ने लिखा है, उ इस aromatic carbon का, जो side carbon होगा, अगर इस पर hydrogen है, तो उसको हम C++ में बदल देंगे, बस, और कुछ नहीं, जितने R group होँगे, सब ही बदल जाएंगे, जैसे माल लिया, एक R है, तो वो carboxylikasin में बदल जाएगा, किसी compound में दो R group अटा है, जैसे माल लिया, कई पर हमने एक और R 1,3 dimethyl benzene, क्या नाशुगा इसका, 1,3 dimethyl benzene, यदि मैं इसका oxidation करें, जिसका 1st carbon, carboxylikasin में, यह भी 1st carbon carboxylikasin में oxidize, यहां भी यह carbon, यह carbon carboxylikasin में oxidize, यहां पर भी, यह दोनो carbon, carboxylikasin में oxidize, यहां पर यहां फो यहां पर देना चाहूंगा, जो आगे आपको या इनकी प्रेजिंस में हीखे, तो ये लोग H2O निकाल, इनकी डिमांड होती है, ये सब वाटर निकालना चाहते है, तो जानते क्या होगा, फिर ये दोनों AC रापस में इस प्रकास से रेक्शन करेंगे कि H2O निकले, तो एक OH और एक H क्या होगा, बाहर निकल लेगा, और इक राइड का फर्मेशन होगा, अब एक क्यूशन आपके इक पूछा जा सकता, इस आज़त है पूछन के, क्यूशन यह है, कि एक मॉलिक्यूल है, जिसमें 8 कारबन, और इनका रेक्शन हम करते है, इनका हम रेक्शन करते हैं, K2, Cr2, O7, H+, से ये मॉलिक्यूल आपका P है, इस मॉलिक्यूल ने P नहीं है, ये मॉलिक्यूल P है, है न, तो ये H+, K2, Cr2, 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 H+, A बना, और फिर A को हमने हीर कर दिया, यहाँ पर B बना, compound B जो बना, ये है, इसका मॉलिक्यूल आपका फार्मूला है, C 8 ही रखते हैं, हाइड्रोजन इक करते हैं, थोड़ा घटा दे Option A, Ethyl Benji, Option B, Methyl Benji, Option C, Methyl Benji, लेकिन Methyl की Position जो है, आपका 1-3 है, Option D, 1-2-D, तो एंसर क्या होने के चांसे हैं, याद रखेगा, दो कार्बोगजली ग्रूप आपस में रियक्शन आसानी से करते हैं, यदि वो पास-पास हैं, तो क्या होने की possibility है, यहाँ पर ये जो कार्बो यहाँ से बहा निकल सकता है, और यह बन जाएंगे आपके, यह बन जाएंगे, इसका कितने कार्बन प्रजन देखें, 6, 8, और Hydrogen 4 हो गए, और Oxygen 3 हो गए, तो यह बन गया, अच्छें के नाम भी आपको पता होने चीए, यह तो Orthosaline, इसका नाम बताईए क्या है, इसे कहत आइसो थैलिकेसिट, गलत दिखा, यह आइसो वाला, यह मिटा होता है, आइसो थैलिकेसिट, और इसे कहते है, तर थैलिकेसिट, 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 तर थैलिके पर इससे S2O बाहन, इससे एन्हाइटराइड नहीं बनता, इससे एन्हाइटराइट का फरमेशन नहीं होता, इनको एन्हाइट का फरमेशन बनता, तो ऐसे एक्जाम आपके question मैं पूछे जा सकते हैं, तो आप तयार रहिए है, यह हो गया reaction, क्या लिखा आप इसमें यह जो पी बना है, छोड़ो याद पूरे डिलिकर दूब, इससे बात बनने वाले नहीं है, कुश्चन यह है, अच्छा डिलिक नहीं हुआ यह है, अभी जही मेन्स का सवाल होंग्या, कुश्चन तोरा कठीं होंगया, या, how many benzenoide structure are possible, how many benzenoide structure of P are possible, यह, answer से, अब आपको यह बना दिया, यह बना दिया है, अब आपको benzenoide structure बनाने है, तो यहाँ पर ultra, आइसका मतलब कुछ benzenoide structure होगा, यह यहाँ से अंदासा लगाएंगे, ultra चल के क्या बनेगा, यह question थोड़ा क्या हो जाता है, cutthin हो जाता, answer क्या हो जाता, answer क्या हो जाता A, B, C and D, अचा, इसी aromatic side carbon chain को, अगर आप strong oxidizing agency oxidation करते हैं, K2, C, R2, 7 और potassium permagnate, तो वो acid में बदलता है, पर इसे अगर थोड़ा healthy oxidizing agency reaction करा दें, तो यह aldehyde तक ही पहुंचता है, और वो कौन-कौन से हैं, यह हमारे exam में बार-बार पोचा जाता है, एक है, CRO2, CL2, carbon dioxide, carbon dioxide, carbon chromyl chloride, chromyl chloride followed by hydrolysis, इस reaction को retard namak scientist ने दिया है, तो इस लिए reaction को retard reaction भी खहते हैं, यह aldehyde ketone बनाने के लिए बहुत फेमस तरीका है, बला important, actually aldehyde ketone जो होता है, हमारे pharmaceutical industry, दवाईयों की company में इसका बहुत यूज होता है, तो दवाई को सस्ता बनाने के लिए लोग तरह-तरह सरे आपने ether की hydrolysis पली थी न, यहाँ पर H आ जाएगा, यहाँ पर क्या जाएगा OH, फिर ऐसे यह वाला bond टूटेगा, यहाँ पर H आ जाएगा, यहाँ पर क्या जाएगा OH, और इस carbon पर जब 2 OH आ जाएगे, तो H2O बनके यह बहार निकल जाए, यहाँस क्या निकल लेगा, बत तो what with the product, और फिर वही पुछा जाए, यह CRO2, Cl2 और carbon dioxide तो है उसके बाद water hydrolysis कर दे, तो what's with the product, इसमें जो product होगा वो यह बनेगा, और इसमें जो product होगा वो यह बनेगा, बिना पानी के वहाँ तक गाड़ी नहीं पहुचेगी, आया समय में आपको, इसमें आपने सबसे अगला, समय नहीं आपके पस, अगला, सेम एक और एक्षन है, कि अगर हम chromium oxide CRO3 के साथ reaction कर रहा है, chromium trioxide के साथ, acetic enhydride water और फिर hydrolysis, तो याद रखना, इसमें जो बनता है, यह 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 बनता है, compound, aldehyde में बदल जाता, इसमें side product आपके, side product लिखने के कोई आउ सकता, नहीं है, 2 molecule acid के बन जाएंगे, S2O निकाल तो, आप साथ यह सब पढ़ चुके हैं, पढ़ चुके हैं, आप लो, पढ़ें आप लो, भूल गया है, पढ़ें तो सब हैं, 12 पास हुए हैं, तो पढ़ पढ़ाएं, front page, बस यहां example नहीं दिए गए, यहां पर example नहीं दिए गए, इसमें यह bond बीच से तूटता है, left carbon पर एक oxygen, right carbon पर एक oxygen जोड़ जाता है, तीसरा oxygen, zinc के साथ मिल के क्या बनाता है, zinc oxide, अगर zinc नहीं है, तो फिर zinc, oxygen जो है aldehyde को acid में convert कर देता है, I think यह हम लोगों को पता रहता, तो 1 degree, 2 degree, 3 degree alkyl halide, dimethyl sulfoxide, followed by hydrolysis करते हैं, सब dimethyl sulfoxide आप देखो, तो यह इस carbon से hydrogen, carbon से hydrogen, hydrogen निकल लेता, यह hydrogen और hydrogen निकल जाएगा, यहां पर 2 bond घटेगा, वो देखे double bond बना लगा, aldehyde बन जाएगा, तो 1 degree halide है, यह आपसे बनेगा aldehyde, और 2 degree halide यह ketone, और 3 degree halide का oxidation, नहीं होगा, बस आपके exam में question याद रखना, यह पढ़ चुकिए हैं आप लो, alcohol वाला तो, यह नहीं पढ़ा आपने, जैसे लोग कहीं पर यह लिग दिया, यहां पर CL, यहां CL, यहां CL, अब अब बताएगे, DMSO, आगे बताएगे, क्या करेंगे, अगर हम इसका reaction कराते हैं, तो क्या होगा, इसका first carbon होगा, यह oxidized होगा, और यह first carbon oxidized होगा, यह बन सकता, प्रामरी, aldehyde है, यह यहां क्या बन जाएगा, बताएगे, ketone, यहां भी क्या बन साएगा, यह किनारे वाला carbon है, तो aldehyde, औ By Oxidation, आप alcohol, alcohol का oxidation हमने पढ़ाएग क्या, alcohol इतल फिनल में पढ़ाएग, तो फिर हमने पढ़ाएग कि अगर 1 degree alcohol का strong oxidizing agents reaction कराते हैं, तो वो 1 degree वाला carbon acid में बदल जाता है, और mild oxidizing agents कराते है, तो 1 degree वाला carbon acid में बदल जाता है, ketone, 2 degree alcohol के case में, दोनों ही condition में क्या बनता है, ketone frozen moon reduction आपने नहीं पढ़ा, आपको बता दू, देखो, S2 PDBSO4 जो होता है, ये catalyst की property को जो है, थोड़ा deactivate कर देता, catalyst को थोड़ा क्या कर देता है, उसको, उसकी activity को कम कर देता है, इसे catalyst poison भी कहा जाता है, जानते हैं आप लोग, तो S2 को PDBSO4, इसे Lindlarge catalyst कहते हैं, क्या कहते हम आप क्या करेंगे, इसका ये वाला, सिर्फ एक बाही रिडिउश होता है, ये वाला bond टूजएगा, 1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-1 इस बार को ये पूछा जाता है, त्यूकि देखो, उनको लगता क्या है कि एक्जामनेर को कि बच्चे आले भी पूरे बायों के इतना ज्यादर फ्रैक्ट रियाद करना होता है, फिरिस भी याद करना होता है, और केमस्ट्री भी याद करना होता है, और केमस्ट्री अकेले वहाँ पर जाने से क्या फर्क पढ़ता है, वहाँ के जाके वहाँ तो आप पेर पोधे तो काट के चेक करोगे नहीं कि बॉटनी वहाँ पर पढ़ रहा है, उसके तना में क्या है, उसके पत्ते में क्या है, क्या है, क्या है, क्या होने वाला और हमें पीछे करने का प्लानों बना के गयते। उन्होंने देस के थीकर हुए। पहले पकिस्तान बना, पकिस्तान से बंगला देसने बना। उनको कहें अपड़ने करना हूए। बहुए chemistry रुताब पढ़ना चाहिए जब आपको chemistry में research करना हो, chemistry में आगे बढ़ना हो, तब chemistry से graduate हो या, chemistry में आगे आई, जब doctor बनना है, जब दवाईयां देना है, तो हमें कहाई के लिए chemistry बना रहे हो वाँ पे, हमें doctor बनने दो, बलकि doctor ही starting से पराऊ उनको, 11 से ही doctor का subject द मैं तो नहीं लड़ सकता है, मुझे तो कोई, हाँ, वो जीज सकते हैं, लेकिन तब, जैसे हो चुना हो लड़ेंगे, दुनिया कहेगी है, स्वार्थ के लिए ही इसम नाटक किये थे, असली मुद्दात इनका चुना हो लड़ना था, इसे लिए नाटक किया था, तो कि आसी में से कोई डॉक्तर हो सकता है, कि DOCTOR히 छोटे, योप्सी के फिल में गुज यह बन गया क्या चीस है यह S2 PD लिखा तो यह पहले LD हाइड वापस अलकॉल में रिदूस हो जाता इस अलकॉल कैसे होता है यह पहले LD हाइड बनता है और फिर इस पर S2 और जोडते हैं तो यह अलकॉल बन जाता है तो जो ताकतवार reducing agent होते हैं वेल कोल बना देते हैं क्योंकि यह PD जो होता है PD भी SO4 जो होता है PD से कमजोर catalyst होता है यह फर्दर आगे reaction में भागनी लेता next बाई 5 reaction आप Esther, die bell दो bell यह आपकी exam में यह जो आज पढ़ा रहो होना काफी important है अब इदर की हर lecture important, almost हर lecture important है और जादे दिमाप नहीं लगाना है और यह direct question आते है एक तो रोजन मूंड आज आपने जो reaction पढ़ा है आज के lecture से हो सकता है कि एक दो सवाल आजा अचा आपको बताऊ यह 2 सवाल जो counting होती है अब जैसे इसमें आपके कितने chapter सामिल इसमें दो चाप्टर सामिल अचा डाइबल जानते है, डाइबल क्या होता है दो बेल बेल कैसा दो सवाल होती है यह यह देखो दो बेल, एलमूनियम से जोड़ दो इसे करते है डाइबल H क्या, यह है क्या, यह यह यह, what is this यह Isobuty यह Isobuty तो डाइब आइब आइबल Isobuty डो Isobutyl है, एलमूनियम से जोड़ा है, तो नाम Isobuty और H बोले थो रख जैसे Lithium Dulmin हटो होता था ना, कुछ उसी प्रकार से यह भी है सिर attracted, उसमें 4 H यह फ्लस माइनस डीनी है तो यह भी एक माइनस देता पर थो दौ। और एक ही देता है, यह क्या देता है, एक भहुत तेजी से देता है, और एक थोड़ा स्लो देता है, क्योंकि जब एक देता है, तो एक देता है, तो एक देता है, तो थोड़ा स्लो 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 देता है बट यह कितने दे सकता है? एक. और साथ में भीर बहुत जादा. यह पूरे भीर के साथ है. इसको कहीं पर घुश के strike करना और attack करना क्या होगा? बताओ. पाकिस्तान में जाकर कि strike करना इसके लिए क्या होगा? बताओ. इसके लिए tough होगा क्योंकि यह खुद बड़े size का होता है लेकिन it reduces any compound more than once. तो यहाँ पर लिएक सकते हैं इसके बारे में, यह h निकाल के क्या बनेंगा? कुछ ऐसे. तो इसके बारे में, give only one h minus, give h minus slow. only one h minus but slow. लिएक सकते हैं, give h minus slow. less reactive due to bulky, bulkiness या large size. it reduces any functional group once. इसके बारे में, इसके बारे में क्या क्या हैंगा बताओ? can give, बोलो, can give more than one h minus. give h minus, fast. strong reducing, smaller in size, strong reducing as in, can reduce any functional group more than once. यह एके 47 सलाता, वो तो कट्टे चलाता. इसमें एक ही गोली मारेगा बस. यह क्या करेगा? तब तक मारेगा जब तक कि उसमें सांस जिंदा बाई. यह भी it find in वासेपूर, गैंगा वासेपूर का सदस है, और यह जो है, कहाँ पाए जाता है? नहीं नहीं यह थीक है, नहीं नहीं थीक है, नहीं थीक है. तो समझ गया है? अच्छा, अब सुनो यह काम कैसे करते हैं. यह एस तर है, डाईबल भाई से रेक्षन कराते हैं? डाईबल भाई से रेक्षन कराते हैं? बोलो, अच्छा, डाईबल, एक और बात बता दू, यह कम तेमपरीचेट पर अच्छा काम करता है, मतलब अक्सरिस्कों कम टेंबरिचेट पर ही लेते हैं, इससे क्या निकलेगा, H-, वो H- क्या करेगा, यहाँ पर कार्बन पर जो प्लस है, यहाँ टैक करेगा, और इसको बदल देगा, R, C, O-, O, R-, और यह H, फिर क्या होगा, आगे जल्दी से बता दो, फिर यह O-, एलेक् से बाहर बाग जाता है, और यह बन जाता है, क्या, R, C, O, आगे H, और यह R-, O-, गुरू, R-, O- क्या होगा, डाइबल का जेक्साथी होगा, डाइबल माइनस, नहीं, डाइबल प्लस होगा, क्योंकि यह H- निकल रहा है, तो इसके साथ तो डाइबल का L जुड़ा होगा, पानी लेंगे, आप तो क्या होगा, what happened, यदि आप पानी लेंगे, पानी वाटर, इसमें वाटर आप मिलाएंगे, इधर तो LD हाइट पर कोई फ़र्ट नहीं पड़ेगा, और इधर आपको क्या प्राप्त होगा, R-S, O, H, और प्लस, O, H, A, L, दो बैल के साथ, बार बार, बार बार मेकनीजम लिखने की कोई हो सकता, नहीं है, आप डारेक्टी से काम चला सकता, चलें, आगे बढ़े हम लोग, गले में, खिच-खिच, गला दबाओ, अच्छा, डाइबल वर्क, बेटर एट लो तेमपरेचर, अक्सर आप देखेंगे, तो जहाँ होता क्या है, यह वला बान टूटेगा, और डाइबल का जो H है, डाइबल का H यहाँ पर जुटजाएगा, और यह यहाँ से H लेले, पाहन ऐसे H लेग, पानी से H लेगा, और बन जागा दो यह थोड़ना, यह थोड़ना, इस दरना बान तो इधर बना दो अल्कुहल, प्रियोग बहुत ज्यादा होता है, तो इसलिए LDH पे रिसर्स बहुत ज्यादा हुए, और्गनिक में सिंथेस बहुत ज्यादा है, तो LDH ketone के रिक्शन ज्यादा ही इंपोर्टेंट होते हैं, मैंने भी बहुत सारे LDH ketone का प्रियोग करके ही उसमें बना रखा, आप देखें पता दला कि जो salary आती है महीने खर्च जाती है, जब हम 60 साल के होंगे, retire होंगे, जब हमारी सरीर काम नहीं के, इक विसलिए 70 साल बाद हमारी अंदर जो machine है, ये कोई machine जो होती है, वो खराब होना start होती है, तो उसको repair करने के लिए दवाई लेन पड़ता है, तो उस समय जाने से खुदी talent गौर्णमें जाने से घतराने लगे, लोग गौर्णमें नहीं जाते है, क्यों जाएंगे भईगी, अच आपने लिए pension गौर्में नहीं है टाई, एक बार विधायक बन गया, तो उसका pension मिलेगा, और जब वही वपस संसत बन गया, तो उसका भी pension मिलेग उनकी एक थाली जो वहाँ पर संसत बहुन में दी जाती है, एक थाली को प्रिपार करने में सारे पांच चार स्तावंस रुपे लगते हैं, और उनको मिलती है पांच रुपे में, क्योंकि वो गरीब है, मतलब उनकी एक थाली को प्रिपेर करने में स्तावंस रुपे खरच यह कोई भी हो सब एसे करते हैं अब किसी मैं काता हूँ हम इसको तब मानते थीक है आप इंसन खट रादो बट इंसन सब्की हटनी चाहिए आपके लिए पांच रूपर रुबर की थाली नहीं होनी चाहिए आपके लिए तो आप तो खरीद के खा सकते हैं मेरा सम्माना है कोई बात ही अब मेरा मानने से कुछ होने वाला हो शक्ता है आपमेसे कोई स्ताइब के स्टाट जाटाफ सथा आपर एक बार इक बड़ी कंपोनी आपर इंडिया में आंकर के बिखा दे या के चलाक कईए दरार यहां कि एक बार अपने स्टार्टपु दिखा दे धंए पहले बात आं पो कंपणी को परमीशन लेने कि लिए ही इस दफ्तर अग्पर अग्यों कहें चाया पर कोई बात आप चेंज हरेंगे मुझे पका विश्वास है चलिए 1 2 3 4 5 olarak पंच हो गया मने कैसी कउस गांट किया एक तो 5 कारबन होगे पहला करण अल्ड़एऊ होग पहला पंचो होगा इसमें क्या करेंगे यवाला बंट्योट एंगे सिधा थी को इसओ यसे कुष्ण इसीले भाएंश में पूछे जा चुके हैं अivia तोर इसका dyabal as water reaction कराये, तो क्या बने अब इसका रिसान आयरा बने में दो अब ऩाइब इसका बे इसा कर दें ये ट जाए गर कि ये बनजाएगा इसको ये लूंग जयको ये फर्दर ही बद आछ रद आप कि अगालए लिखालए के तभी रोखेगी जब डायबल मखेपे अच्च, अच्छा ऐखे, यह औल हाटक यह कैसे होता, बताओं कि आपको, अब आपको मेकनिजम बड़ा बड़ा नहीं बताएंगे, छोड़े मेकनिजम बताएंगे, आप खाली इतना मुझे बताओ, डाइबल से क्या नहीं कलेगा, मेकनिजम को थोड़ा कर लेते हैं, मतलब अपने दिमाग में बैठाने के लिए, मेकनिजम को हम छोटा कर लें, ताकि आसानी से कर सके, ठीक है, अब मुझे बताएंगे, यह बन्टूर के कहा पर जागा, अब मुझे बताएं, न पर कौन सा चार्ज जागा, माइनस, C पर क्या में कभी भी पानी, water, F-plus से रेक्शन कराया जा, तो जो फाइनली होता है, वो इसके बीच का बान पूरी तरीके से तूट जाता है, और पानी का वो कार्बन से, hydrogen सारीके से जोड़ जाते हैं, जो है, अमोनिया से जोड़ जाएंगे, दोनों hydrogen अमोनिया से जोड़ जाएंग कभी methyl, कभी methyl, कभी phenyl, कभी cyclopentyl, number of persons बढ़ाते रहूँगा, और आप ये direct ldhyde अब बनाते हैं, चलें, आगे, ये mechanism थी हो सकता है, अगर आप इजाज़त हो, तो मैं इसे बता दू, ये कैसे triple bond NH में convert होता, पहले इस पर पानी जोड़ेगा, यहाँ होए चाएगा, फिर H फिर दीरे-दीरे यहाँ से ammonia निकल लाएगा, ये ldhyde बन चाएग, mechanism जरूत है, नहीं न, बस इतना mechanism पढ़ चुके हैं कि आलडी दिमाग ब्लॉक हो चुका, stiffen reduction, द्वारा भी ldhyde बनाते है, stiffen reduction, इसमें क्या करते हैं, sinide कर एक्षन SNC L2 plus SCL से कराते हैं, followed by hydrolysis, पानी, तो जो sinide का carbon है, ये ldhyde में बदल जाते हैं, इसे stiffen reduction कहते हैं, मतलब, ldhyde क्यों बना रहे हैं, stiffen भी बना रहे हैं, रोजन मोंड भी बना रहे हैं, ऐसे कई लोग बना रहे हैं, linklar catalyst भी बना रहे थे हैं, तो क्योंकि ldhyde मैंने बताया, ketone बहुत ही क्या होते हैं, important होते कि इसके वज़े से 10 रुपर बनता है, मेरे वज़े 5 रुपर बन जाएगा, तो मेरा वाला यूच खोलो तरीका, ठीक है, अब यह mechanism मैं बता दू, यह कैसे होता है, इसके mechanism की जरुद पढ़ेगी, इसलिम मैं बता रहा है, देखो, सबसे पहले हमने किसका mechanism पढ़ना है, r, triple bond, end, किस reaction है, बता दो इतबार चल दिसे, SNCL2, प्लस, SCL, followed by, S3O+, क्या बढ़ा, देखो, SNCL2, अगर किसी जगह रहता है, तो यह ionic form में रहता, SN+, या इसे 2CL-, और SN+, 2 में टूप जाता, SN+, 2, अपना, प्लस 4 oxidation state में जाना चाहता है, तो यह अकसर जिसमी मुहले में जाता है, बिन बोले, ये 2 electron's निकाल के, ये, SN+, 4 में बदलना चाहता है, जैसे कुछ लोग जाते है, बिन बोले, सेलफी ले लेते हैं, ले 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 भाई, सेलफी ले, तो उसी प्रता से, SN+, 2 जहां जाता है, 2 electron, अब इसके इस 2 electron's के निकलने से, इसकी मुहले में जो भी होगा, वो दो दो, SCL की वज़े से, दो घर प्रभावित होगा, और इसके मुहले में SNCL2 के साथ कौन सा घर उपस्तीत है, इसके साथ CL भी है, CL भी है, और SN2 इसने तो अभी निकाला है, ये वापस लेगा नहीं, और ये CL के पास जाएगा नहीं, तो ये किसके पास जाता है, ये SCL के पास इतना बार लिग दियांगे, मजा नहीं आ रहाएगा, इसको summary करते हैं, इसको summary करते हैं, इसको summarize करते हैं, इसको summarize करते हैं, ये थोड़े दिल के लिए SN2 बना होगा, और बनते ही बदल गया होगा, ये 2, use हो गया, और जैसे electron जमलिया, वो electron भी use हो गया, था हाँ, 2 SCL से reaction कर को अब यह क्या करेंगे जैसे सामने दिखेगा साइनाइड और यह जड़ से साइनाइड पर जोड़ जाएंगे अच्छा दू ही बॉन टूटेगा एक बन टूटेगा तो यह बन जागा आर अगर हम SNC2 प्लस SCL लेते हैं तो गाड़ी इमाई पर यह होगा प्रोडक्ट पर अगर को यह बन टूटगा पानी को यहां पर और क्या बन जागा अगर मालू यह पानी नहीं होता तो प्रोडक्ट हम क्या लिखते तो प्रूडक्त इमाइन बन जाता है, साइनाई के इसमें करनोट रहे था इमाइन, इमीन और इमाइन दोनों एक ही बात है, जो बोलने के तरीके हैं हमारे आपके, इसमें कुछ भी साइलेंट नहीं है न, अच्छा अगर माल लो, आप से कोई बगीचे में पूछे, अगर बगीचे यह आप से पूछ लेकिए, यहाँ पर, SNCL2 प्रस SCL से रेक्शन करा दें, सिर्पिस से, और दूसरा, SNCL2 प्रस SCL से रेक्शन करा दें, गुरूफ फॉलोड भाई, यहाँ पलेगें, पहले, इसमें फस्ट, सेकेंड, पांड, इसमें सिर्फ यह, तो क्या बने में क्या बन जाएगा? CS3, CH double bond, अच्छा, LD height बन जाएगा? ओ, इसी को कहेंगे, Stephen reduction, क्या नाम इसका हो का बताओ? Stephen reduction, गुरू, SNCL2, SCL से करा दें, तो क्या बन जाएगा? MI, लेकिन इसको Stephen reduction नहीं कहते है, क्योंकि Stephen LD height बनाने का तरीका बताएगा, परंतु उसी से हम घ्यान प्राप्ति हुई हमें, हमें ज्यान की प्राप्ति हुई है, अच्छा, एक मिनद के लिए scientist बना के check कर सकता हूं, आप लों कैसे scientist बनते? अगर आपको scientist बनते, तो कैसे बनते? check करें एक बार, check करूं, आपके exam में पूछा भी जा सकता है, SN, अगर हमने SNCL2 नहीं, बलकि SN plus SC ले लिया होता, तो क्या बनता? क्या? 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 क्यासे? क्यासे? इमी? यही था mechanism? अच्छा, हम लेते हैं, यहां पर भीया क्या? SN, SN कहीं में कनवठ होगा? SN plus 4 में, तो इसके लिए SN कितने electron को त्यागेगा? तो अगर आपके इसने 4 electron को यहां पर त्यागा? अगर हमने SN से रेक्शन कराया, SN plus 4, तो आप plus 4 में कनवठ होने के लिए कितने electron त्यागता बच्छा? चार. अभी चार electron जो होगे यह चार. चार electron कितने ECL को बरबात करेंगे? चार. तो चार ECL बरबात होंगे तो चार ECL माइस भी बनेगे? चार H भी बनेगे? हेलो? और च SN ने चार ECL से रेक्शन किया, तो बना दिया 1 SNCl4 plus 4 hydrogen आगया. अब जहां पर 2 hydrogen था, यहां कितने hydrogen हो गया? तो चार हो hydrogen को तो चार हो hydrogen क्या करेंगे? इसके दोनों बन को तोर देंगे, और यह बन जागे यहां पर. बताओ, जल्दीशे. But this is not steep reduction. यह is steep reduction? नहीं है. तब क्या बन जागा? R, Cs2, Ns2. आपने क्या रटा था? सर, cyanide का metal से कभी metal अदेशी से रेक्शन होता है, तो हमें mine बना देते हैं. आपने भी सही याद किया था. मैं इसको side कर देता हूं, भाई. यहां पर water की कोई आउसकता? नहीं. इन सब की कोई आउसकता है? क्या जीश? तो यह बना. क्या हुआ? यह बना? क्यो? यह बना? क्या बागात है? आचा, ठीक. नेक्स. तो यह कभी कोई पढ़ते पढ़ते ना? हम टेबल पढ़ते पढ़ते रहते तो ऊपर बोले बुल करना यह सार करते हैं. कुछ भी दिमाग में चलता रहता और pen चलती रहती है. वही हाल यहाल यहाँ पर भी है. यह जल्दी से बता दी जाएं क्या बन सब्सक्राइब करते हैं. अगर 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 आप जैसे मिधाइल बेंजीन है. अगर एक जगर पर 3 क्रोली लगा हो तो क्या हो जागा याद रखेगा एन वेच के साथ करने पर यहाँ पर 3 OH हा जागा और 3 OH हा जागा और 3 OH में से 1 S2 अगर बहार निकलेगा. तो बन जागा कार्बोग जली केशिट? पका? नहीं आया समझ में? याद रखना बस आपको इता ही. अचा आपके एकजाम पेपर उठाके मैं 2020 में पूछा गया था. एक बार निक के एकजाम के कोर्शन भी देता हूँ. उस साल क्या किया था कि मैंने आउनलाइन सलूशन दिया था. तो मुझे याद है निक के पेपर, तो सौल क्या करना हो तो डाइक एक पेपर करने के दिमाग थोई लगता हो तो बस आया पेपर थाम दो मिनट. अचा यह स A of, A above reaction, may be, हो सकता, option A, benzyl alcohol, B, benzyl chloride, benzyl chloride, benzyl chloride, benzyl chloride, c, पता नहीं, बोलो, तो B, हो गया, हा, अचा benzyl benzyl नहीं पता हो, क्या, नहीं बोनेस नहीं नाम लिखा हो, यह नाम नहीं था, यह फोटो था, तो नाम नहीं भी पता है तो B, रेखो, अबया, तुम लोगो नाम नहीं पता, का है का doctor हो, patient का नाम है नहीं पता, इसे tolven कहा जाता, इसके group कही बनते हैं, इसके कही तरह की group होते हैं, उनका नाम कैसे लेते हैं, tolven की spelling को होती है, शहीं लिखा है ना, ठीक है, तो देखो, tolven का ortho position का hydrozone है, इसके तीन group होते है, तो कि खरह दुआ Olो किए का टूमुत्रा क Para Boss वह क्रया, तो किरता है, तो है अू पूमुत्न का जलो की, तो है, होते हैं, जुम में तो कि दूमुत्ड रोगो या yen है खिते हैं, तो हैं ज। मैं से कुन ज। लेते हैं, तो हैं ग्षे, जूट्बदकत्रा बबस्ट हैं, तो ह वबार बोचना कभी तोलिविं का और्थो पोटिशन तो लेज़ा जाँ ऑर्थो टॉलिल गृटन गृटन तो यहाँ पर ऐलीग नियाँ चिपका दो जिए अब मेली अदू यहाँ ओर्धा ऐसी यहाँ पर मेटापर है क्या चाहाँ पर एक क्या औरिक नाव जागा एक hydrogen रटाओ, और दो hydrogen बचा है, इसको बलते हैं, benzyl, benzyl बोले तो ये पूरा, benzyl सवत में ये पूरा सामिल रटा था, phenyl बोलें, चो सिर्फ ये सामिल, benzyn बोलें, चो सिर्फ ये सामिल, c-s-2 बाहरा, तो benzyn बोलें, benzyn प्रस c-s-2 सामिल होता, benzyl गूर्फ होता, अब benzyn का एक और वाले carbon गार, तो उसको benzo group क्याता है, ये benzo, ये पूरा, benzo होता है, आया समझ में, इसलिटो benzoic acid बोलते है, benzoic acid में यहाँ पर oxygen लगादो double bond, तो benzoic acid होता है, cocl लगादो benzoic chloride होता है, n लगादो तो benzo nitrile होता है, benzo group, that's benzo, बाइ दोक्र समझ मागया, नहीं है, थोड़ी अंदर से feeling लाओ है, scientist वाली feeling लाओ, getterman coach reaction, बेखो getterman अंकल ने भी aldehyde बनाने का तरीका बता, और aromatic aldehyde, उन्होंने कहा, कि कुस मत कर बाभू, benzene है न, ये benzene पे CO और SCL मिला दे, क्या मिला दो, CO और SCL, CO और SCL एक साथ ले पहले, और फिर इसमें और फिर मुस्कुराओ, aldehyde बन जाए, सबसे आसान तरीक, आज़ा सुनो, इसमें होता क्या है, mechanism, carbon monoxide और SCL जा मिलते हैं, तो आप सब जानते हैं, बाते नहीं, ता बाते करते हैं आप लोग, ये बन जाता है, SCL, HCOCL, जानते हैं आप लोग, इन और्गनी chemistry में पढ़ लि इसमें पढ़ रहे हैं, क्या बन जाता है, और mild chloride, प्लास CL, GenCl2-, अलाग ये GenCl2, और CL के 20 में फिर से ललाई हो जाती है, ये दूर जाते हैं, ये अलग हो गया है, और ये बन गया आपका, ये resonance का फतर था, ये बन बहुत stable ketang है, जो S.L.S. इस नही बढ़ाता अपने, बैस है ये साइन्किश्त है ये ड्वा का कॉंट्री की साइन्य वोग selfish डोन ब्रेस के प्रेस्ट है मर कीसिन इसमें पहर किया मिल्ब्ण ये टलिग्ल सुना है यह ना कि ईष्ट्रे में गुक्षिन हाता कि फो इसको entonces कि आ 어ता कज फो पो भागए अब फो है है प्रोस कि में तो ओर फोजेशनेन के कि एक्षली अगलों को जाद खतरनात पर नेक्षण कर तो आप जैसे इलखीन पर जूटता है वैसे यहां जूट जाएगा यहां पर माइनस आएगा यहां प्लस यहां पर जूट जागा H यहां पर Cल और बन जागा H C double bond N H और यह Cल अर बोलो बेटा यह hydrogen cyanide और यह Cल ठीक है अप्छिर hydrogen cyanide प्लस Cल और प्लस Zincloride लेकि अशम में थोड़े दरबाद पानी भी लेना पड़ता यह बना फिर यह Zincloride यहां से सील निकाल लेता है यहां पर कॉंसे आजगा प्लस फिर यह Cल भी यहां से बहां निकल लेता है यहां पर बन जाता है इमाइन के टान अब इसन निकली कापने है पर यहां पर यहां पर आजगा और यहां पर यह बन जाएगा बेंजल तो बनाने के लिए गेंटन में नेकों एक शन लिए अश्क्रीन नियाथा क्या बनेदेस्टे निक खुतन कर विणकि किया था और इसे पहले वाले में Carbon Mono Oxide और रस्केलता हूँ मैं एक सब कंख्यू जाता हूँ कि कौन Coach reaction है कौन सा Gatterman reaction है तो जिसमें CO होगा वो कौन सा reaction होगा वो Gatterman Coach reaction है थोड़ा feel आ रहा है मिलता चुलता है CO को तो Coach वाला हो गया और इसमें नहीं है वो आ कही होज़़ा मैं ऐसे क्या जवार वाल लगा कि याद तरता है क्या कर रहा है अच्छा सुनो इसमें क्या होता है इसमें आता तो Eldehyde है आप से कोई Question करे Electrophile reaction इसका Electrophile क्या होगा Electrophile up Gatterman Eldehyde Synthesis Option A आप से कुछ है कोई यह वाला Electrophile होगा B यह वाला Electrophile होगा C Both D पता नहीं तो बताओ क्या लिखेंगे तो अक्सर इसमें गल्ती क्या होती है जैसे मैं यहां Reason ना लिखू Hello, मैं सिर्फ यह reaction लिखूँ यह Gatterman reaction और मोची इसमें Electrophile क्या है तो चुकि इसमें CHO गूल पाता है तो जल्दी में हमसे गल्ती हो सकती हैं CHO लिख सकते हैं लेकिन आता है इमाइन के टांग आया समझने है अच्छा अगर इसमें Second Step में पानी न लिया जाए तो गारी कहां पर आके लुग जागी बताओ तो इमाइन भी आप बना सकते हैं यानि यू can prepare इमाइन from this reaction also जसे में एक सवाल करो कर लेंगे आप लो, कर लेंगे ना आप लो अगला थरीका है By Free Radical Sorry, By Free Radical Crap Acceleration reaction यह हम पढ़ चुके हैं आम लो आपका पनीर थंडा हो जाएगा तो यहां से बताओंगो तो पढ़ादू 35, आप 34 तक प्रेख लिए ना यह जाए